हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ भी होंगे। तो बच्चों, आप लोग की तैयारी कैसी चल रही है? लोगों के मैं कमेंट भी पढ़ रही हूँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वह थोड़ा सा chemistry का पेपर नहीं बन पाने के कारण, या फिर हम यूँ कह सकते हैं थोड़ा सा टफ आने के कारण, और थोड़ा सा बच्चे थोड़ा सा इसमें उदास हो गए। तो आप बच्चों याद रखो, जब पेपर में देखो टीचर्स की आप गलती मत निकालो, कुछ निगेटिव आप लोग कमेंट करते हो लेकिन आप सोचते ही नहीं हो कि बेचारा वो टीचर जो है आप लोगों के लिए कितना मेहनत कर रहा है, उनको क्या मिलेगा बताओ, ये कर रहे से उनको क्या मिलेगा, आप लोगों के लिए ही तो कर रहे हैं ना। लेकिन आप लोग उसको निगेटिव सोच करके पता नहीं क्या लिखे जा रहे हो, कुछ भी लिखे जा रहे हो, सामने वाले की परिस्थिति आप देख ही नहीं रहे हो, है ना। आप उस चीज को छोड़ो कि chemistry का पेपर कैसे गया, सिर्फ आप ही लोग का पेपर नहीं बिगड़ा है, हर किसी का पेपर में यही दुर्दशा है। और इसको प्लस मान के चलो, पॉजिटिव मान के चलो। क्यों भाई? क्योंकि भाई इसलिए क्योंकि अचानक से, इसलिए क्यों कहते हैं साल भर बुक को पढ़ो, ये क्यों कहा जाता है साल भर बुक पढ़ने के लिए क्यों कहा जाता है? सिर्फ आईएमपी क्वेश्चन के पीछे मत भगो, ये भी कहा जाता है। क्यों भाई? जब आप कंपटीशन लेवल का पढ़ते हो बेटा, तब आपको सिर्फ आईएमपी क्वेश्चन के बारे में नहीं पूछता, वहां पर पूछता है क्या बताओ? आईएमपी क्वेश्चन को चार्ट दे दिया, इसी को पढ़ोगे आएगा, ऐसे कहते हैं क्या? नहीं भाई। अब टीचर्स की ये कोशिश रहती है कि कम समय वो जितना हो सके वो उस लोगों की हेल्प करे, बच्चों के पेपर के लिए हेल्प करे, लेकिन आप लोग उसको पता नहीं क्या समझ लेते हो, भगवान जाने। ठीक है, तो आप लोग अपना पॉजिटिव थिंक रखो, अच्छा पेपर दिलाओ, कोशिश करो आपसे अच्छा बने। ठीक है, आप कोशिश करते रहो, आप पढ़ो, आप मेहनत करो। आपको जो लगता है टॉपिक मैम इसमें दिक्कत है तो आप मैसेज करो या कमेंट करते जाओ कि हाँ ये टॉपिक बता दीजिए, टीचर आपके लिए अवेलेबल है, आप लोग कहो, आपकी बातें समझेंगे। आप जितना कम समय में हमारे से जितना हो सके तैयारी कराना था हम करा रहे हैं। आपसे नौ, मतलब ऐसा बोल सकूं कि अगर आप नौ या नब्बे परसेंट, दस में अगर नौ परसेंट कर रहे हो या सौ में निन्यानवे परसेंट कर रहे हो, तो हम सौ में सौ परसेंट की कोशिश करवा रहे हैं। ठीक है, आप लोग से ज्यादा मेहनत हम लोग कर रहे हैं। ठीक है, तो आप लोग घबराओ में कोई दिक्कत नहीं है, पुराना पेपर कैसा भी जाए आगे वाला पेपर आप अच्छा बनाओ, अपने आप को मोटिवेट करो कि कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ मेरा पेपर नहीं बिगड़ा, हर किसी का ऐसा दिक्कत है, या तो पेपर सेट करने वालों के ऊपर ही हो सकता है कि उन, उनको ऐसा लगा हो कि एक ऐसा पेपर सेट कर देते हैं, तो घबराने वाली बात नहीं है। ठीक है, जब पेपर टफ सेट होता है तो चेकर भी उस हिसाब से ही चेक करता है, तो पॉजिटिव थिंक रखो, बी पॉजिटिव। ठीक है, निगेटिव दिमाग में बैठा के बस रखे हुए हो, पेपर बिगड़ गया, पेपर बिगड़ गया, आप लोग के कारण बिगड़ गया, ये क्या है भाई बताओ, ऐसा कौन बोलता है?
ऐसा कोई बोलता है क्या? नहीं बोलता, ठीक है। तो भाई आप अपने हिसाब से तैयारी करते जाओ, हम कोशिश करेंगे अपना 99% हम लगाएंगे, 100% इस बार आप दोगे, ठीक है। पूरे बुक के क्वेश्चन सॉल्व करो, डायग्राम जितने बनते उतने बनाओ, क्योंकि अभी हम बात करेंगे क्या कि भाई हम हमारे Biology से रिलेटेड हम बात करेंगे, क्योंकि हमारे जीव विज्ञान के अभी पेपर जो होने वाला है तो उस पेपर की तैयारी हमारे पास ऐसे तो बहुत समय है और उस पूरे समय में हमारे से जितना बन सकता है हम पूरा कोशिश करेंगे, हम अपना 100% देंगे और आप, आपसे भी हम चाहेंगे कि आप भी अपना 100% दीजिए, ठीक है। ये नहीं कि हम अपना मेहनत करें और आप अपना मेहनत ना करें, ऐसा नहीं करना चाहिए भाई, ठीक है। तो चलो भाई आज हम बात करेंगे हमारे कक्षा 12वीं का जो पेपर में चित्र से संबंधित जो प्रश्न आते हैं, हम उसको, अ, पूरा उसी पे ऊपर हम फोकस करने वाले हैं कि कैसे कैसे आप ये समझो कि एक से लेकर के पांच, पांच चैप्टर तक, एक से पांच चैप्टर तक के कैसे कैसे क्वेश्चन जो कि आपके, अ, चित्र से संबंधित आते हैं। ऐसे तो मैं पूरे जितने भी आएंगे उतने का पूरा डायग्राम का पूरा बताऊंगी, एक झलक आप लोग रिवाइज करते जाओ कि हाँ ये क्वेश्चन हमने पढ़ा है, ये क्वेश्चन हमने पढ़ा है, ये क्वेश्चन हमने पढ़ा है। सिर्फ डायग्राम को दिमाग में बैठा के रखोगे, ठीक है। डायग्राम को देखते जाओ कि हाँ ये वाला आपने बनाया है कि नहीं, ये नहीं बनाया तो अब प्रैक्टिस करना शुरू करो, क्योंकि इत-, इसमें से मैं जितने भी आप लोगों को डायग्राम दिखाने वाली हूँ, चित्र दिखाने वाली हूँ बेटा, वो कहीं ना कहीं आपके पेपर में आया हुआ है, ठीक है। आपके पेपर कोई 3 नंबर में आया है तो कोई 5 नंबर में, तो कोई 4 अंक में पाया है। खैर 4 अंक वाला तो फिर से एक और वीडियो में आपको बना के दिखाऊंगी। फिलहाल हम 3 और 5 नंबर वाले जो प्रश्न में डायग्राम से संबंधित प्रश्न आते हैं उस पर ही मैं फोकस करने वाली हूँ, ठीक है। तो चलिए भाई लेट नहीं करते हैं क्योंकि बहुत भाषण हो गया है, सीधे हम अपने टॉपिक की ओर चलेंगे, जिसमें से पहला एक डायग्राम, आप लोगों को ये डायग्राम याद है, परागकण की संरचना में पॉलन ट्यूब जब बनता है तो पॉलन ट्यूब यानी कि पराग कण जो होता है उसमें एक जो जनन छिद्र होता है, हमने बनाया था ना, ये पराग क्या था, कण था, और इस पराग कण में एक जनन छिद्र होता है भाई, और इस जनन छिद्र से क्या निकलता है, पॉलन ट्यूब निकलता है, वही हमारे मादा युग्मक तक पहुंचता है, ठीक है। आप लोगों को याद है कि नहीं ये डायग्राम? ये परागकण के संरचना था जिसमें एक जनन केंद्रक था और एक वर्धी केंद्रक था, था कि नहीं? हमने पूरा, मेरा पुराना लेक्चर देखो, ये पूरा डिटेल बताई हूँ, परागकण की संरचना को समझाई भी हूँ, ठीक है। तो पहले वो देखोगे, फिर इस पे बढ़ोगे कि चित्र से संबंधित और क्या क्या प्रश्न आता है, ठीक। तो पुराना मैंने पूरे 29 लेक्चर जो दिए हैं वो आपके एग्जाम से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही था। आज सिर्फ और सिर्फ रिवाइज चलाएंगे हम लोग कि डायग्राम से संबंधित क्या क्या। तो परागकण तो आप लोगों को बता दी हूँ। तो ये, ये संरचना था भाई बीजांड के अंदर जो पराग कण जो है जर्मिनेट होता है और कैसे पॉलन ट्यूब बना करके कैसे वो आपके मादा युग्मक तक पहुंचता है, इसके बारे में दिखाया गया। तो ये आपको संरचना याद होना चाहिए और बनाना भी है बीजांड के अंदर पॉलन ट्यूब। अगर इसी में त्रिक संलयन का भी पेपर में आता है क्वेश्चन ना, याद रखोगे, इसी में त्रिक संलयन क्वेश्चन पूछेगा तो ये डायग्राम त्रिक संलयन में बनाओगे। त्रिक त्रिक संलयन, त्रिक संलयन वाला जो क्वेश्चन आता है या दोहरा निषेचन वाला जो प्रश्न आता है उस पे आपको ये चित्र बनाना है बेटा। और इस चित्र में आपको क्या बनाना है वो भी देखो। इस चित्र में आपको क्या बनाना है, एक बीजांड की संरचना बना लेनी है इस तरह से, और बीजांड की संरचना को इस तरह से बनाकर, ठीक है, इस तरह से बनाकर यहां से पॉलन ट्यूब, यहां से एक पॉलन ट्यूब का इस तरह संरचना बनाओगे ऐसा, और यहाँ पर हमारा एग सेल होता है, एग सेल होता है ना भाई, यहाँ पर ये अंड कोशिका हो गई, बगल में सहायक कोशिका हो गई। तो अंड कोशिका के साथ ये पॉलन ट्यूब जो होते हैं, इस पॉलन ट्यूब में जो दो नर युग्मक आते हैं वो यहीं पर फ्यूज होते हैं। ये देखो यहाँ पर हमने दो नर युग्मक बनाया और दोनों नर युग्मक जो है पॉलन ट्यूब, ये पराग नलिका है, पराग नलिका से होते हुए अंड तक जा करके फ्यूज करता है, ठीक है। और यही जब फ्यूज करेगा तो एन एन गैमेट आपस में मिलकर क्या बना लेंगे भाई, यहाँ पर टू एन बना लेते हैं, उसी का दिखाया गया है। अर्थात एक आपका क्या होता है, मादा युग्मक होता है, हमने बताया था ना मादा युग्मक के बारे में, और एक क्या है आपका नर युग्मक होता है, और दोनों आपस में फ्यूज करके क्या बनाएंगे, जायगोट, और जायगोट से भ्रूण, भ्रूण से एक बीजांड, बीज आपका बनना शुरू हो जाता है, ठीक है, और एक नया पौधा जनरेट होता है। तो ये संरचना आपको बनाना है एग्जाम्स में। दो नर युग्मक बीच में होते हैं और आपका पीछे की तरफ तीन होता है, आपको पता है ना प्रतिमुख कोशिका, तीन ऊपर प्रतिमुख कोशिका है, हमने पढ़ा हुआ है, याद करो। प्रतिमुख कोशिका ध्रुवी केंद्रक हो गया, ये क्या है, ध्रुवी केंद्रक हो गया, और अगल बगल सहायक कोशिका, ये पुराना वीडियो देखो सब दिखाई देगा। सहायक कोशिका, अंडाशय की संरचना, ये ध्रुवी, ध्रुवी केंद्रक हो गया, ध्रुवी केंद्रक, पोलर बॉडी, पोलर न्यूक्लियाई हो गया। ये क्या है भाई आपका, ये मादा युग्मक जो कि लिखा हुआ है, ये पॉलन ट्यूब है, दो नर युग्मक हो गया, ये प्रतिमुख कोशिका हो गई। मैं पूरा पूरा नहीं बना रही हूँ, प्रैक्टिस आपको करना है इस क्वेश्चन का, इसकी इसलिए आपको ऐसा दिखा दी हूँ, ठीक है। तो आपको ये चित्र बनाना है, प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस आप लोग जितना हो सके बना बना के देखते जाओ। यही पेपर में आ गया तो कैसे करोगे, यही त्रिक संलयन वाला क्वेश्चन में आ गया, त्रिक संलयन की क्रियाविधि को समझाइए, तो त्रिक संलयन की क्रियाविधि मैंने समझाया है, लेकिन ये डायग्राम आ गया तो आपको ये डायग्राम बनाना है। तो क्वेश्चन को पढ़ो, इसको जरूर एक बार पढ़ो, ठीक है। चलो भाई, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और ये आपके पांच अंक का भी प्रश्न है, ये बता देती हूँ आपको, ठीक है। चलिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन का टॉपिक है एक और हमने बनाया है क्या, एंटीबॉडी। ये आ चुका है क्वेश्चन, पिछले साल में भी आया है, दो साल पहले भी ये क्वेश्चन आ चुका है। हालांकि मैं यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखी हूँ, सिर्फ आप लोग को बताने वाली हूँ। चित्र बस देखो, आपके दिमाग की बत्ती घुमाओ। साल भर आपने पढ़ा क्या है, क्या किया आपने साल भर, ठीक है। दूसरों को दोष देना बहुत आसान है, लेकिन अपनी कमी को जो आगे बढ़ाकर अपनी कमी को आप क्या करो, पॉजिटिव थिंक सोच करके, हाँ ठीक है हमने साल भर नहीं पढ़ा तो क्या हुआ, अभी मेहनत करो, ठीक है। एक हफ्ते के अंदर आप जितना मेहनत कर सकते हो करो, अपना 99% दो, 100% लगाओ, पूरा अपना झोंक दो, ठीक है। कूद जाओ अभी पढ़ाई में कि अभी chemistry जैसा हाल आपका Biology में नहीं होना चाहिए, किसी भी हालत से नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसलिए अपने आप को पॉजिटिव रखो कि आप कर लोगे और करना ही पड़ेगा, ठीक है, आप करो उसको। चलो अब ये क्या है भाई, एक एंटीबॉडी की संरचना है, प्रतिरोधक क्षमता जो आपके शरीर में बनती है, आपने सुना आपके शरीर में एंटीबॉडी है, वो क्या करता है भाई, जीवाणु विषाणु सभी से क्या करता है, लड़ने का कार्य करता है, ठीक है। तो अब लड़ेगा कैसे, तब उसकी संरचना पता होनी चाहिए भाई। ये तीन नंबर का प्रश्न बनता है, तीन अंक का प्रश्न आता है आपका एंटीबॉडी की संरचना। तो आपको पता है भाई एंटीबॉडी की संरचना कुछ इसी प्रकार से होता है क्या, इस तरह से हम बना के देख चुके हैं, पहले भी किए हुए थे, याद है आप लोगों को, ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। इस तरह से संरचना होता है एंटीबॉडी का, और ये जो एंटीबॉडी होता है एक लाइट चेन होता है। मैं ऐसी रफली बना रही हूँ, आप लोग अच्छे से बनाओगे, ठीक है। मैं रफली बना रही हूँ लेकिन आपको अच्छे से बनाना पड़ेगा, क्योंकि मैं बना रही हूँ बहुत जल्दी जल्दी, ताकि मुझे लगता है कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा कवर हो जाए, इसीलिए, ठीक है। ये देखो इस तरह से लाइट चेन है, हर चीज ऊपर नीचे हो गया क्या, चलो थोड़ा सा इसको अच्छे से बना देते हैं भाई, नहीं तो आप लोग बोलोगे मैडम डायग्राम तो अच्छे से बना दो। हम्म, ये ठीक, तो एक ये वाला कहाँ गया कलर, एक ये वाला स्ट्रक्चर हो गया, अरे कैसे हो गया, चलो एक ये ऐसा हो गया, ठीक है, और ये एक ऐसा हो गया, इस तरीके से संरचना हो गया। और ये जो संरचना होगा, एक और संरचना हम बनाएंगे आगे की तरफ इस तरह से, ठीक है, इस तरह से हम संरचना बनाएंगे और इसके बीच बीच में डाइसल्फाइड बॉन्ड रखते हैं, ठीक, डाइसल्फाइड बॉन्ड, ये हो गया। देखो यहाँ पर जो संरचना आपको दिखाई दे रही है नॉर्मल संरचना है, ऐसा ही बस आपको नॉर्मली संरचना बनाना है। और इस संरचना में आपको ये जो नाम है बेटा, इसको जो हैवी चेन कहते हैं, नीचे वाले को ये मैंने पहले लेक्चर में बताया है, इसको हैवी चेन कहते हैं। और इन दोनों ऊपर की संरचना को हम कहते हैं लाइट चेन कहते हैं, इसको बोलते हैं लाइट चेन। और ये आपका जो होता है जिसको हम कहते हैं हैवी चेन कहते हैं, ठीक है। और इन दोनों लाइट और हैवी चेन के बीच में एक बंध होता है जिसको हम कहते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड। यानी कि आपके लाइट चेन और हैवी चेन, ये आपका हैवी चेन है, ये आपका लाइट चेन है, दोनों के बीच में एक बंध होता है जिसको हम कहते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड, और दोनों ही डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा ही आपस में कनेक्टेड होते हैं। तो ये एंटीबॉडी की संरचना है, तो सिर्फ इसके चित्र को आपको याद रखना है, ठीक है। और ज्यादातर ये प्रश्न सिर्फ चित्र से ही आता है और तीन अंक का आता है बस, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो भाई क्या है, देखो पुष्प की संरचना के बारे में देखो, ठीक है। पुष्प के भाग, पुष्प की संरचना, ये मैं कितनी बार भी बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी आपको सिर्फ रिवाइज करना है कि पुष्प की संरचना कैसी होती है, पुष्प के पार्ट भाग कौन-कौन से होते हैं, क्योंकि ये भी बेटा तीन अंक का प्रश्न बनता है। अब बोलोगे पिछले साल तो आया नहीं है, अब ये मत कह देना पिछले साल, अब हमको कोई फर्क नहीं पड़ता पिछले साल आया है नहीं आया है, इससे फर्क नहीं पड़ता। बस दिमाग में ये बैठा के रखो chemistry जैसा अगर ऐसा पेपर में आ गया तो हम इसके लिए तैयार रहें, ठीक है। अगर ये नहीं भी पूछा तो भी हमारा इतना दिमाग होना चाहिए कि हमने दसवीं में पढ़ा हुआ है, पेपर में लिख ले या बना ले, ठीक है। तो अगर पुष्प के भाग, पुष्प की संरचना के बारे में बनाइए समझाइए बोलेगा तो आपको चित्र पता होगा, तब तो आप उसके बारे में लिख पाओगे ना। तो चित्र देखो भाई, ये किस तरह से चित्र बना है, आपको नॉर्मली इस तरीके से एक डायग्राम बनाना है, ठीक है। इस तरह से ऐसा एक चित्र बनाना है, ठीक है। मैं चाहती तो हूँ कि इसको कलर में बनाऊं, लेकिन मुझे लगता है कि कम समय में ज्यादा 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 आपको दिखाते चलूं, ठीक है। तो चलो भाई, ये रहा हमारा चित्र। नॉर्मल ये चित्र आपको बनाना है इस तरीके से, ठीक है। ये हो गया आपका चित्र। अब हमको पता है भाई, ये होता है आपका बाह्य दल होता है, बाह्य दल होता है, ये दल होता है, इसको हम दल कहते हैं, है ना। और देखो ये आपका कौन सा पार्ट, अच्छा बीच का भाग तो मैं बनाना ही भूल गई हूँ। ये हो गया हमारा ले लो, ठीक है। तो एक पुष्प की आपको इस तरीके से संरचना बनाना है। ये हमको पता है ये हमारा पुंकेसर वाला भाग है और ये हमारा क्या है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो भाग है स्त्री केसर वाला भाग है। पढ़ा हुआ है आपने पुंकेसर, और ये इतना यहाँ से लेकर यहाँ तक भाग क्या होता है, स्त्री केसर, ठीक है। मैं फटाफट बताऊंगी, राइटिंग पे मत जाना, सिर्फ आपको डायग्राम देखना है, ठीक। तो ये आपको संरचना बनाना है। बाह्य दल हो गया, स्टॉक हो गया, वृंत हो गया, ये दल होता है, ये अंडाशय का भाग होता है। अच्छा, ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। स्त्री केसर के भी कितने भाग हैं, तीन भाग हैं। पुंकेसर के भी कितने भाग हैं, तीन भाग होते हैं। तो पुंकेसर को देखो, एक भाग ऊपर में दिखाई दे रहा है, एक ये बीच वाला भाग है और एक नीचे वाला भाग है, जिसको नीचे वाले भाग को हम कहते हैं पूतंतु कहते हैं। इसको योजी कहते हैं बेटा, इसको क्या बोलेंगे, योजी। इसको क्या बोलेंगे, पूतंतु कहते हैं। ये क्या हो गया, पराग कोश कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाएगा, पराग कोश कहलाता है। उसी तरह अगर स्त्री केसर की बात करें तो स्त्री केसर के भी कितनी संरचना दिखाई दे रही है, तीन संरचनाएं दिखाई दे रही है। पहला जिसको हम कहते हैं वर्तिकाग्र, इसको हम क्या बोलेंगे, वर्तिकाग्र। बीच के भाग को वर्तिका और लास्ट के भाग को अंडाशय, ये अंदर का भाग है ना, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, अंडाशय कहते हैं, ठीक है। अब इसी के अंदर मत बनाना तुम लोग, मेरे पास जगह नहीं था, बाहर बनाओगे, सब कुछ बाहर में रहेगा, ठीक है, सब कुछ डायग्राम आपके बाहर में ही रहेगा। बढ़िया पेंसिल से लाइन खींच के डायग्राम बनाओ, बहुत सुंदर सा डायग्राम बनाना आप लोग और नाम लिखना अच्छे से, ठीक है। और डबल डबल ऐसा मतलब पेन वेन से डायग्राम नहीं बनाओगे, सिर्फ और सिर्फ पेंसिल से डायग्राम बनाओगे आप लोग, अच्छा सुंदर सा, ठीक है। तो ये डायग्राम आपको बनाना है। तो इसके अंदर ये कौन सी संरचना है भाई, बीजांड। स्त्री केसर के अंदर क्या होता है, बीजांड होता है। बीजांड के अंदर मादा युग्मक होता है, सबको पता है। तो ये हो गया आपका क्या, पुष्प की संरचना के बारे में। अगर पूछ दिया पुष्प की संरचना को समझाइए तो आप फ्लावर का डायग्राम भी बनाओगे, प्लस उसके नर भाग यानी कि पुंकेसर और स्त्री केसर, ये दोनों भाग को आप बनाने वाले हो आपके एग्जाम्स में। तो ये डायग्राम आपका आता है बेटा तीन अंक का, लेकिन एक्सप्लेन करो दे दिया या समझाओ तो ये कहीं ना कहीं पांच अंक का प्रश्न बनता है, ठीक है। तो ये आपको अच्छे से बनाना है, लिखना है। और इसी के साथ साथ अगर इसी में आ गया चलो कि आ, आ, क्या कहते हैं उसको, परागकोश की संरचना, है ना। अगर सिर्फ पूछ दिया इसका संरचना, ये भी बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। और एक इसी में क्वेश्चन आया था, हर बार पूछ देता है कभी कभी, टैपेटम के कार्य क्या है। तो भाई विकसित हो रहे पराग कोश से जो पराग कण होते हैं उनको पोषण प्रदान करने का कार्य करता है आपका टैपेटम, ठीक है। टैपेटम एक संरचना अभी दिखा देती हूँ क्या है। तो पराग कोश की एक संरचना देखते हैं भाई, इसी अब ये आया है तो कंटिन्यू बता ही देती हूँ उसको भी, ठीक है। पराग कोश की संरचना और बीजांड की संरचना।
ये रहा हमारा क्या, पराग कोश की इस तरीके से संरचना दिखाई देती है, ठीक है। अगर पराग कोश की संरचना को देखोगे तो सबसे बाहर का जो स्तर होता है बेटा उसको हम कहते हैं एपिडर्मिस। बाहरी स्तर को हम कहते हैं एपिडर्मिस कहते हैं। इस तरीके से ये संरचना बनी होती है। बाहर का स्ट्रक्चर क्या कहलाया, एपिडर्मिस, ठीक है। एपिडर्मिस मतलब बाह्य त्वचा, ठीक। फिर उसके बाद जो आता है, अ, अभी इसमें नहीं दिखाया, आगे देखो एपिडर्मिस के अंदर आएगा क्या, मिडिल लेयर, ठीक है। कौन सा लेयर, देखो अंदर दिखा है मिडिल लेयर, ठीक है। और मिडिल लेयर के भी अंदर आता है एंडोथीसियम आता है। क्या आता है बेटा, देखो यहाँ पर लिखा है एंडोथीसियम। अभी इस तरह से नहीं दिख रहा है तो इसमें देखो, ये देखो सबसे पहला भाग क्या है बाहर का, एपिडर्मिस, ठीक है। बाहर का स्ट्रक्चर क्या कहलाता है, एपिडर्मिस कहलाता है। उसके बाद का जो स्तर कहलाता है उसको हम कहते हैं क्या, एंडोथीसियम कहते हैं, अंतः स्तर कहते हैं। इसको क्या बोलेंगे, अंतः स्तर कहते हैं। फिर आता है आपका मिडिल लेयर कहलाता है। तीसरे नंबर पे क्या आया आपका, मिडिल। सब कंफ्यूज होते हैं यहाँ पर, थोड़ा सा ध्यान देंगे। देखो सबसे बाहर का जो स्ट्रक्चर कहलाया है इस तरह से, वो हमारा स्ट्रक्चर क्या कहलाया बेटा, एपिडर्मिस कहलाया। ध्यान देना, ये स्ट्रक्चर एपिडर्मिस का कहलाता है। एपिडर्मिस के अंदर का जो भाग होता है इसको हम लोग कहते हैं बेटा एंडोथीसियम, यानी कि अंतः स्तर होता है, ठीक है। इसके अंदर वाला कौन सा भाग होगा, एंडोथीसियम वाला भाग, यानी कि ये बाह्य स्तर हो गया, बाह्य स्तर, और ये, ये अंतः स्तर हो गया, अंतः स्तर है ना। और उसके लास्ट में जो आता है जिसको हम कहते हैं बेटा, इसको हम कहेंगे कौन सा स्तर, मिडिल लेयर, यानी कि मध्य स्तर। हम इसको क्या बोलेंगे, मिडिल लेयर, यानी कि मध्य स्तर कहते हैं। और इसी के अंदर, मध्य स्तर के अंदर एक गोल संरचनात्मक आवरण होता है जिसको हम टैपेटम कहते हैं। इस तरीके से कौन सा लेयर होगा, टैपेटम कहलाता है। अंदर में क्या होता है, टैपेटम कहलाता है, ठीक है, टैपिटम कहलाता है। देखो ये रहा हमारा क्या, टैपिटम, ठीक है। और टैपेटम के अंदर ही क्या पाया जाता है, पराग कण होता है। और टैपेटम का ही काम होता है क्या, विकसित हो रहे पराग कण को पोषण प्रदान करने का कार्य करता है। ये पिछले साल के भी क्वेश्चन आया है कि टैपेटम का वर्क क्या है, तो एटलीस्ट इसको आप याद रखोगे टैपेटम का एक्चुअल में कार्य क्या होता है। ये दो नंबर का प्रश्न कभी-कभी पूछ देता है टैपेटम का वर्क।
लेकिन आपको डायग्राम को भी याद रखना है, तीन नंबर के लायक याद रखना है। लेकिन अगर इसको पूरा समझाओ कह दिया इसकी अवस्था को, तो आपको पांच नंबर के लायक याद रखना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों ही आप अवस्थाओं को याद रखो, ये डायग्राम को अच्छे से बना लो, बार बार प्रैक्टिस करो, ये बन जाएगा, बहुत ईजी है, बहुत ज्यादा ईजी है, ठीक है। तो ये रहा हमारा क्या, आ, किसका संरचना है, पराग कोश की संरचना है। किसकी संरचना हो गई, पराग कोश की संरचना का चित्र हो गया, ठीक है। तीन अंक का प्रश्न। अब चलो आते हैं हम क्या, बीजांड की संरचना। तो बीजांड का तो मैं अभी जस्ट बताई हूँ क्या आप लोगों को, तो ये बीजांड का संरचना है, मेरा पिछला लेक्चर देखोगे बीजांड की संरचना को मैं पूरा एक्सप्लेन भी करी हुई हूँ। तो बीजांड की संरचना को आप अच्छे से देखोगे कि इसमें क्या क्या चीज होता है। ये नॉर्मल चीज है, ठीक है। अब इस संरचना में आपको इसलिए जरूरी है इसको बनाना क्योंकि ये बेटा आता है पांच अंक का प्रश्न, ठीक है। पांच अंक का प्रश्न यहाँ से बनता है, बीजांड की संरचना को समझाइए। हालांकि ये पूरा मैं डिटेल आपको पुराने लेक्चर में बीजांड की संरचना को समझाई हूँ, तो पुराना लेक्चर मेरा जरूर देखो, ठीक है। चलो अब आगे आते हैं, हमारा क्या है भाई, हम्म, ये एक संरचना है जिसमें हम बात करेंगे कि ये कहाँ, याद करो इसको आप कहाँ पढ़े हो और नहीं पढ़े हो क्या, अगर पहला अध्याय तो आप नहीं बता पाओगे ये क्या संरचना है, ठीक है। ये संरचना जो है बेटा उसको हम कहते हैं किसमें आएगा, ग्राफ्टिंग, ठीक है। तो ग्राफ्टिंग की प्रोसेस में ये संरचना आपको बनाना पड़ेगा कि ग्राफ्टिंग में क्या होता है, एक प्रोसीजर होता है जिस, और ये वर्धी प्रजनन की एक विधि होती है ग्राफ्टिंग की। चाहे हम पढ़े हुए उसमें आपने अध्याय पहला पढ़ा होगा तो अपने गूटी लगाना, सूक्ष्म प्रसारण तकनीक, ये सब पढ़े हुए हो ना, तो पहले ही अध्याय में आपको ये मिल जाएगा क्या, ग्राफ्टिंग की प्रक्रिया, और इसमें एक संरचना आपको बनाना पड़ेगा, ठीक। तो इसमें आपको क्या है कि एक पहला वाला जो, अ, पहले से उपस्थित एक प्लांट होता है और उस प्लांट को हम बीच से ऐसे काट देते हैं और एक दूसरा, एक दूसरे प्लांट के तने, दूसरे दोनों ही प्लांट का एक तना ही रहेगा और दोनों प्लांट के तने को हम इस तरीके से अरेंज करके काटते हैं और दोनों को आपस में बाइंड कर देते हैं और जोड़ करके इसको नमी प्रदान करने के लिए हल्का सा मिट्टी का आवरण लगा देंगे या तो आपके मोम, मोम से चिपका देते हैं। तो अब मोम से जब चिपकाओगे तो थोड़ा नमी बनी रहेगी, या तो हम यूं बात करें मिट्टी, मिट्टी से चिपकाएंगे तो थोड़ा नमी बनी रहेगी और इससे एक नया प्लांट कुछ दिन के बाद जनरेट हो जाता है। कहने का मतलब ग्राफ्टिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें अपन दो वर्धी प्रजनन में क्या होता है, दो, दो मिले जुले आपके प्लांट होते हैं, दोनों को काट करके आपस में जोड़ दो और एक नया प्लांट बना दो, यही इसका प्रोसेस होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है भाई कि दो हमने, अ, तना ले लिया है, दोनों को इस तरीके से काट दिया और इसको जोड़ दिया आपस में। ऊपर वाले तने को जो नया जिसमें ऐड करते हैं उसको हम, अ, सेक्शन बोलते हैं या सायन बोलते हैं, इसको सायन याद रखोगे, सायन, ठीक है। और नीचे वाले भाग को हम स्टॉक कहते हैं, स्टॉक, इसको सायन कहते हैं, इसको स्टॉक कहते हैं, आपस में दोनों को जोड़ देते हैं और एक नया प्लांट यहाँ पर से जनरेट हो जाता है। तो इसको याद रखोगे, ठीक है, ग्राफ्टिंग का प्रोसेस है ये, ठीक। उसी तरह एक होता है क्या, गुटी लगाना। कहाँ गया भाई, ये देखो, ये गुटी लगाना, गुटी लगाना भी वैसे ही प्रोसेस होता है, इससे भी हम एक नया प्लांट जनरेट करते हैं। आप पढ़ोगे गुटी लगाना में क्या होता है, पौधे के ऊपर किसी शाखा या डंगाल पर ही हम क्या करते हैं, वहां पर थोड़ा सा छील देते हैं और मिट्टी का लेप डाल देते हैं और कुछ दिन के बाद आप इस तरीके से पॉलीथीन में कवर कर दोगे और ऊपर में ऐसा मटका जैसा बना देना और नीचे से टप टप पानी बहते रहेगा ताकि इसमें नमी बने रहे और नमी जाते रहेगा तो गीला रहेगा, गीला रहने के कारण वहां पर से एक नया प्लांट जनरेट होता है। जब वो प्लांट थोड़ा सा बड़ा हो जाता है तो उस जगह को काट करके हम अलग कर देते हैं, इसको गुटी लगाना कहते हैं। बहुत इजी है, एक ही बार पढ़ोगे तो समझ आ जाएगा, क्योंकि किसान लोग अक्सर ये कार्य करते हैं तो आप लोगों को शायद पता हो, ठीक है। तो इसको एक बार आप देख सकते हो, ठीक। नेक्स्ट है बेटा आपका क्या है भाई, हम्म, ये भी पूछा गया प्रश्न है, ग्राफियन फॉलिकल, ठीक है। तो ग्राफियन फॉलिकल को आप ध्यान से देखोगे तो ऐसा है, आपको एक संरचना आपको बनाना है, आपको पूरा नाम लिखने की जरूरत नहीं है, फिर से रिपीट करती हूँ, पूरा नाम आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। ग्राफियन फॉलिकल किसको बोलते हैं, फटाफट बताओ, फटाफट बताओ, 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 क्योंकि आपने पढ़ा हुआ है अंडाशय की संरचना में। आप लोग को याद है कि नहीं बताओ भाई। अंडाशय की संरचना जब मैं बताई थी मादा जनन तंत्र में, तो आप लोगों को अंडाशय की संरचना इस तरीके से पूरा बना के दिखाई हूँ, ठीक है। फॉलिकल यहाँ पर, अ, अंडाशयी पुटक, पुटक बनाई थी, फिर प्राथमिक फॉलिकल बनाई थी, फिर द्वितीयक फॉलिकल बनाई थी इस तरीके से, फिर तृतीयक फॉलिकल बना हुआ था, फिर लास्ट में क्या बना था भाई, ग्राफियन फॉलिकल, ग्राफियन फॉलिकल इस तरीके से बना था और उसी में एंट्रम था और इसी में क्या था हमारा द्वितीयक अंडक बना हुआ था, ठीक है। यही आपका ग्राफियन है, ग्राफियन फॉलिकल है और यही ग्राफियन फॉलिकल के अंदर मैच्योर आपका द्वितीयक oocyte या द्वितीयक अंडाणु जो होता है, हम अंडाणु बोल सकते हैं, अंडाणु जो है वो परिपक्व होता है और अंडाशय की दीवार से बाहर निकल जाता है। तो ग्राफियन इसी को बोलते हैं, परिपक्व ग्राफियन कहते हैं, परिपक्व फॉलिकल, परिपक्व ग्राफियन कहते हैं और इसी में अंडाणु का निर्माण होता है। अंडाशय की संरचना मैं पूरा डिटेल बताई हूं, तो अंडाशय की संरचना भी आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये संरचना था आपका। इसमें अंडाणु की संरचना, ग्राफियन की संरचना में आपको क्या क्या चीजें दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर देखो आपको ऊसाइट दिख रहा है सबसे अंदर, यही है क्या, अंडक है, यही है अंडाणु है, ठीक है। और यहाँ पर देखो इस तरह से ये अंडक आपको पूरा नहीं बनाना, ठीक है। और ये अंडाणु के बाहर में क्या दिख रहा है, सबसे पहले एक आवरण होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, जोना पेलुसिडा होता है, ठीक है। जोना पेलुसिडा के बाहर एक आवरण होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, कोरोना रेडिएटा कहते हैं। अंडाणु की संरचना बताई हूं ना आप लोगों को।
ठीक है, तो ये हो गया बीच का जो भाग होता है, ये जो बना हुआ है इसको हम एंट्रम कहते हैं। ये हमारा एंट्रम पार्ट हो गया, ठीक है। ये बाहर का बेसमेंट मेम्ब्रेन होता है और सबसे लास्ट में जिसको हम बोलते हैं थीका एक्सटर्ना सबसे बाहर, उसके जस्ट अंदर एक होता है थीका इंटरना कहलाता है, ठीक है। इतना चीजों को आपको याद रखना पड़ेगा। मेन नाम क्या है? ओसाइट है ग्राफियन फॉलिकल में, और ओसाइट यानी कि अंडाणु, अंडाणु की संरचना आप देखो बाहर में क्या रहता है, जोना पेलुसिडा उसके बाहर का आवरण, फिर आपका क्या रहता है भाई, कोरोना रेडिएटर रहता है, फिर क्या रहेगा भाई, एंट्रम रहता है, बीच में पाया जाता है जो कि वो संरचना दिखाई दे रहा है, और फिर आपका बेसमेंट मेम्ब्रेन होगा, थीका एक्सटर्ना और थीका इंटरना, ये दो संरचना। तो इस संरचना को आपको बनाना है तीन अंक के प्रश्न में, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ तीन अंक का प्रश्न आता है, सिर्फ चित्र बनाना है, नाम लिखना है, खत्म करना, बतम। चलो आगे देखो भाई, ये है आपके अंडाणु की संरचना। अगर सिर्फ और सिर्फ अंडाणु की संरचना आएगा तो आपको इतना बनाना है, ठीक। तो वही बताइए ना अभी जिसके बारे में, ये अंदर आपका क्या है भाई, न्यूक्लियस, मतलब केंद्रक, केंद्रक है। अंडाणु की संरचना में क्या होगा, केंद्रक होता है, ठीक। और ये वाला पूरा पार्ट जो होता है एंट्रम कहलाता है। क्या कहलाता है, एंट्रम कहलाता है, ठीक है। और ये आपका जो पार्ट होता है जोना पेलुसिडा, फिर ये सबसे बाहर में होता है कोरोना। जब स्पर्म आता है ना, स्पर्म आता है तो सबसे पहले कोरोना रेडिएटा को भेदते हुए फिर जोना पेलुसिडा तक जाएगा, ठीक। तो कोरोना रेडिएटा को भेदेगा, जोना पेलुसिडा तक जाएगा, उसका केंद्रक इसके बाद इसके अंदर चला जाता है। स्पर्म का जो केंद्रक होता है जोना पेलुसिडा को भेदते हुए अंदर चला जाता है और पूंछ वाला भाग पीछे ही रह जाता है। तो एन युग्मक एन युग्मक आपस में क्या होते हैं, फ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। और टू एन बना लेते हैं, टू एन बनाते हैं तो टू एन क्या है, जाइगोट बनेगा, मतलब भ्रूण बनना शुरू हो जाएगा। तो ये अंडाणु की संरचना है, इतना चीज आपको लिखना पड़ेगा, ठीक। इससे ज्यादा आपको ज्यादा लिखना नहीं है ना, एकदम तामझाम नहीं करना। अंडाणु की संरचना में इतना काफी है, इतना इनफ है, ठीक है। चलो चलो, आज मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पार्ट में डायग्राम में इतना ही काफी है, लंबा हो जाएगा, बनाते जाऊंगी बनाते जाऊंगी। इसको सेकंड पार्ट में मैं कवर करूंगी और दूसरे डायग्राम को, ठीक है। इसी के आगे का और जो डायग्राम बचा हुआ है उसको मैं आगे वाले लेक्चर में कवर करते जाऊंगी। तो तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। इतना को कम से कम अच्छे से बनाओ। पांच और तीन अंक के प्रश्न में इतना चित्र को अगर बना लिए तो मुझे नहीं लगता कि इससे बाहर का और भी प्रश्न जो चित्र से संबंधित है वो आएगा, और जो भी आएगा वो मैं कराई दूंगी, ठीक है। तो अब एकदम घबराओ मत।